मेरे स्टूडियो के आसपास भी उतना ही शोर हो रहा है जितना फिलहाल के लिए यूट्यूब पे इन लोगों ने किया वाई तो जितने भी लोग अपने परिक्षाओं के तयारी कर रहे हैं मैं समझ सकता हूँ आपके ऐसा फील कर रहे होंगे को आप चैनल पर रह सकते हैं अधर्वाइस बस वीडियो देखो समझो मैसेज को और अपने काम पर लग चाहूँ और बच्चों से मैं यही कहना चाहूंगा पढ़ाई पर ध्यान दो यह सब इस इंडस्ट्री की बहुत प्रैक्टिस होती रहती है ऐसी आपका में काम क्या है पढ़ाई करना ऐसा नहीं हुआ कि पी डवलू ने क्लासे बंद कर दी हैं सब जगे क्लासे प्रॉपर चल रही हैं सब जगे रिवीजन हो रहा है आपका मे में काम क्या है जोएं कि रोफ रही है इंजिनियर वनन आप तक्रोर राइंग्टे लवनने के लिए आप जोरी अंतों अवधिया क्ले जाओ यह ईयही फाइं मैं भी चाहता हूं यही सब लोक क्या देकि आर तुमारा काम पढ़ना है ना तुम्हारा काम से पढ़ना है तुम पढ़ाई करो भाई ये सब मत सोचो जब तुम को पढ़ाई घाओं तुम लोग तो यहीं है हमारी इंडस्ति है यहीं हम लोग तुम आगे जाओगे college में जाओगे अच्छी branch मिलेगी तुम्हें अच्छे college में जाओगे बढ़िया job लगेगी तुम्हारी या कुछ अपना startup कर रहे होगे आगे बढ़ो ना यार तुम क्यों पीछे आ रहे हो इन सब चीजों के चक्कर में ना 100 नंबर 200 नंबर आ वैसी कम कर लोगे अपने अच्छी भली तयारी आपकी चल रही ती चलती रहेगी आप लोग अगर चाहोगे कि मुझे अच्छे से पढ़ना है जो मेरा चलता चलने दो और बढ़िया से revision करूँगा पेपर दूँगा पेपर दूँगे बढ़िया collection होगा काम हो जाएगा हमारा वही करो बहुत ही अच्छी बात करी है सर ने and I completely agree to that पर जैसा हर साइट के दो पहलू होते हैं तो सर आपने जो message convey किया और जैसे बहुत सारे motivational messages होते हैं वो सिर्फ और सिर्फ बोलने के लिए अच्छा लगता है आपके इन message के पीछे कुछ hidden चीज़े हैं जो आपने शायद सोची नहीं होगी अगर सोची भी होगी तो आपने कही नहीं क्यूंकि वो आपके side को सही नहीं रखता उस particular situation में जहांपे जो आपका actual काम था वीडियो बनाने का वो पुरा नहीं होता तो from a neutral perspective मेरा किसी physics वाला teacher को hate नहीं है मेरा किसी ऐसे teacher को भी support नहीं है जिसे physics वाला छोड़ा है हाल फिलाल में मैं एक student के perspective से एक बात समझाना चाहता हूँ जो student feel करता है पंकर चर के message के बाद में भी आपने कहा कि एक student का काम पढ़ा ही करना होता है very true पर sir एक teacher का काम भी तो पढ़ाना ही होता है अगर आप यह कहते हैं कि उनको इन चीजों के ओपर ध्यान नहीं देना चाहिए उनका जीवन वेस्ट हो जाएगा उनका साल वेस्ट हो जाएगा टीचर्स तो वही है उन्हें तो वही रहना है उसी industry में रहना है तो यह सब तो उनके लिए चलता रहेगा पर sir यह सब चीजें जो चल रही है जिस तरीके का environment create किया जा रहा है क्या ऐसा environment एक student को focus करके पढ़ने के लिए सही है sir जब घर में माबाप चीक-चीक के लड़ाई करते रहेंगे ना पूरे दिन तो बच्चे के लिए पढ़ाई करना definitely possible नहीं है और अगर हम उस बच्चे से यह expect करें कि वो दोस क्या जाके पढ़ाई कर लेगा तो sir mental state नाम की भी तो कोई चीज होती है अगर आप किसी को यहा अगर वो एकदम से छोड़ के चला जाए तो कैसा फील होता है exactly है कि emotional bond की तो band बच जाती है और फिर expect करना कि teacher पढ़ाई पर focus करके रखेगा that is somewhere not true पर अब जो हो गया है वो तो हो गया है student को focus तो करना पड़े गए और teachers को यह चीज समझना चाहिए उस time पो उनको और support की ज़रूत होती है ना कि इस तरीके की controversies की सर इमानदारी से बताइएगा कि इस तरीके के motivational directional videos करने के लिए जहां पर आप tips दे रहें टेक्नीक्स दे रहें कि भाई कैसे पढ़ना है कैसे focus करना है इन सारे situations के बीच में तो आपको नहीं लगता उससे बहतर यह रहेगा कि physics वाला का हर एक teacher और employee फिलहाल के लिए इस controversy में नहीं पढ़े तो बहतर होगा देखो मैं यह नहीं कहता कि आपको controversy का reply करना जरूरी नहीं है पर जैसा आपने बोला यह सही समय नहीं है Controversy तब controversy होती है जब दोनों साइट से response regularly आते रहेंगे अगर फिलहाल के लिए आपने अपने आपको control कर लिया तो I am pretty sure यह चीज़ इतनी ज़ादा आग नहीं पगड़ रही है तो in the end में यही बोलना चाहूंगा कि फिलहाल के लिए students को शान्ती में छोड़ देंगे तो काफी अच्छा रहेगा कि आप focus कर पाएं I really hope कि आप इन चीज़ों से दूर रह पाएं I really hope कि आप internet का usage यह videos देखना फिलागे लिए बंदी कर दे तो बहतर है और इस बारे में अगर कोई आपसे discuss भी करता है तो don't even entertain the कोशिश कर सकते हैं आप I'm pretty sure इतना easy नहीं होगा पर definitely कोशिश करेंगे तो possible होगा All the very best again and I hope आपके teachers भी सीज को समझाए